दोस्तों, Electrician Theory का जो हम दूसरा चैप्टर देख रहे थे उसमें चार भाग का वीडियो मैंने बना दिया था, पांचवें भाग का वीडियो है। और इस वीडियो में हम लोग कुछ और टूल्स के बारे में जानेंगे, जैसे कि लोहा काटने की जो आरी होती है, जिसको हम हेक्सा ब्लेड भी बोलते हैं, हेक्सा भी बोलते हैं हम, ठीक है। मगर उससे पहले मैं आपसे ये बार बार ये चीज़ रिपीट कर रहा हूँ कि आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। अगर आप लोग क्लास चाहते हैं रेगुलर तो मेरे अंदर मोटिवेशन आना चाहिए, तभी मैं क्लास को रेगुलर कर पाऊँगा। इसलिए मेरा आप लोगों से हाथ जोड़ करके निवेदन है कि आप सभी लोग, मैं देख रहा हूँ कि वीडियो कुछ भी नहीं देखी जा रही है। अगर मैं आपको वीडियो दिखाना चाहूँ, आप ये देख सकते हो, जो मैं वीडियो डाल रहा हूँ 18 परसेंट बीस परसेंट ही देखा जा रहा है, मतलब दो मिनट ढाई मिनट। तो ये बिल्कुल भी सही तरीका नहीं है। अगर आप लोग नहीं मेरी बात को कंसीडर करेंगे तो मैं वीडियो बंद कर दूंगा। देख लीजिए, आप खुद देख सकते हो 18 मिनट दस अठारह दशमलव सात मिनट परसेंट का ही वीडियो देखा गया है। और वीडियो कितनी थी, पौने तेरह मिनट की वीडियो थी, ठीक है। देख लीजिए दो दशमलव दो तीन मिनट ही एवरेज देखा गया है। तो मेरा आप लोगों से यही निवेदन है कि आप लोग अगर क्लास चाहते हैं तो जितने भी लोग पचास पाँच सौ लोग देख रहे हैं ना, जो मैं वीडियो डालता हूं, तो मान लीजिए अगर 500 लोग भी देख रहे हैं ना, तो 500 लोग पूरी वीडियो को अगर वॉच नहीं करेंगे तो मैं क्लास देना बंद कर दूंगा, ठीक। बस यही दो चैप्टर, दूसरा नंबर जो चैप्टर है ना, मैं वो ट्रायल के लिए मैंने रखा है। अगर आप लोग नहीं सपोर्ट करेंगे तो मैं बंद कर दूंगा, फिर आप लोग बिल्कुल भी मत कहिएगा कि सर आप क्लास दीजिए, ठीक है। मेरा आप लोगों से निवेदन है, इसलिए मैंने 10 मिनट के अंदर ही वीडियो रखता हूं ताकि आप लोगों को बोरियत ना हो और आप लोग पढ़ लें। क्योंकि अगर आप देखिए दो चीज़ें हैं, या तो पैसा देंगे, पैसा दे रहे हैं तो वो उस तरह से वो अपना, जब कोई पैसा दे रहा है तो अपने आप को पढ़ेगा, ठीक है, वो नहीं पढ़ेगा वो उसकी मर्जी है। लेकिन यदि आप पैसा नहीं दे रहे हो तो भी आपको टाइम देना पड़ेगा, या तो पैसा दीजिए या तो टाइम दीजिए। टाइम दे करके पढ़िए और या तो फिर पैसा दे करके पढ़िए, दो चीज़ें हैं। तो अगर आप तो अगर 500 लोग ही देख रहे हैं तो 500 लोग पूरी ईमानदारी के साथ देखें, मेरा आप लोगों से निवेदन है। अगर आप अपने भविष्य को बनाना चाहते हैं तो ध्यान से वीडियो को देखिए, ठीक है। टाइम ज़्यादा दीजिएगा तो आपको पूरा क्लास मैं पूरी ईमानदारी से पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। ऐसा नहीं है मैं ज़रूर दो टॉपिक पढ़ा रहा हूँ, लेकिन पूरा का पूरा आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, इसलिए पूरा वीडियो आप देखिए। तो सबसे पहले हमारा हेक्सा। अब हेक्सा क्या जो होता है हमारा हेक्सा, या 200, 250 और 300 mm में हमारी यह हेक्सा होती है, ठीक। इसकी जो साइज होती है, इसमें जो ब्लेड होती है वह 200 से लेकर के 300 mm के बीच में इसकी ब्लेड होती है। इसका जो ब्लेड होती है यह एक इंच में इसमें 24 से लेकर के 30 दांते होते हैं, ठीक है। यह एग्जाम में भी पूछ लेता है कि हेक्सा जो ब्लेड होती है उसके एक इंच में कितने दांते होते हैं, तो 24 से लेकर के 30 दांते अलग-अलग होते हैं, तो मतलब आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप इसको टिक मार सकते हैं। तो, तो एक इंच में 24 से लेकर के 30 दांते होते हैं। इसका मुख्य जो होता है, मुख्य भाग होता है वो इस तरह से होता है, ठीक है, इस तरह से ये हमारा हेक्सा होता है। और ये जो हमारा यहाँ पे हम ब्लेड लगा देते हैं वह इस तरह से होता है हमारा हेक्सा, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये हमारा हेक्सा है, ये हमारा हेक्सा हो गया। तो इसकी ये ब्लेड हो गई हमारी और ये हमारा हैंडल हो जाता है और यहाँ पर एक नट बोल्ट होता है, इसको हम टाइट कर देते हैं तो यह हेक्सा जो हमारी ब्लेड है वो टाइट हो जाती है, ठीक। तो यह जो हमारा पूरा का पूरा ये जो होता है इसको हम फ्रेम बोलते हैं, जहां पर हम उसको टाइट करते हैं। तो इसमें सबसे आगे का जो हिस्सा होता है यह जो होता है ये पूरा फ्रेम होता है, ये हमारा जो होता है वह हैंडल होता है और यह जो होता है इसको हम फ्लाई नट बोलते हैं, जो ये वाला हिस्सा होता है। अब एक चीज देख लीजिए कि जो हमारा लकड़ी वाला हेक्सा होता है, लकड़ी जो काटने वाला हेक्सा ब्लेड होता है, मतलब जो आरी होती है, उसमें जो दांते होते हैं वो हैंडल के साइड में होते हैं, लेकिन इसमें जो दांते होते हैं वो हैंडल से अपोजिट साइड में होते हैं, उल्टे साइड में होते हैं जो दांते होते हैं। इस चीज़ का भी आप ध्यान रखिएगा, जब भी आप इसको टाइट करें लगाएं तो आप उल्टे साइड में लगाएंगे। और इसका उपयोग जो है लोहा की जो पाइपें होती हैं उनको काटने के लिए, मोटी चादर को काटने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसमें जो चीज़ नहीं करना है आपको वह यही है कि ब्लेड को हमेशा आप उल्टा साइड में लगाएं, इस साइड में लगाएं और बराबर दबाव डाल करके ही हेक्से से आप काटें। ऐसा नहीं है कि आगे दबाव ज़्यादा हो पीछे दबाव कम हो, तो बराबर दबाव होना चाहिए पूरे ब्लेड पर, क्योंकि यह ब्लेड जो होती है वह हाई कार्बन की होती है। तो हल्का सा भी अगर लोड अनबैलेंस हुआ तो ब्लेड आपकी टूट जाएगी, जो हेक्सा ब्लेड है वो हमारी टूट जाएगी। और कभी भी इसको तेजी से ना काटें किसी चीज़ को, आराम से तसल्ली से काटें और जहां पर भी काटें वहां पर थोड़े थोड़े समय पे आप पानी डालते रहें, क्योंकि क्या होता है कि जब आप लोहे को काटेंगे ना तो ये भी तो है तो लोहा ही ना, तो हीटिंग होगी, हीटिंग होने से इसकी ब्लेड की जो ये दांते होते हैं वो खत्म हो जाते हैं जल्दी। तो अगर आप पानी डाल देंगे ना तो वो ठंडा भी होता रहेगा और काटता भी रहेगा आराम से, तो दिक्कत नहीं होगी। एक क्वेश्चन आ जाता है एग्जाम वगैरह में, तो वो जान लीजिए, जैसे कि ये हमारा हेक्सा ब्लेड है, जैसा कि आपको दिख रहा होगा ना, देखिए ऐसे है, जो हेक्सा ब्लेड होती है ना वो ऐसे होती है। देखिए अगर आप देख पा रहे हो, देखिए हल्का सा जिग जैग में जा रहा है, देखिए ब्लेड जो हमारी हल्की जिग जैग में जा रही है। तो जिग जैग में क्यों होती है? जिग जैग में होने के कारण यही होता है कि जो अंदर जो बाबरी होती है लोहे को काटने के दौरान वह बाहर निकल जाए, ठीक है, और प्रॉपर गैप बन जाए। क्योंकि अगर केवल हेक्सा ब्लेड को ही चलने के लिए जगह होगी तो क्या होगा कि पूरी जगह बन नहीं पाएगी, हल्का सा भी टेढ़ा होगा तो ब्लेड आपकी टूट जाएगी। तो थोड़ा सा अगर प्ले होगा ना तो आराम से ब्लेड काट देगी उस लोहे को, जिसे और यह ब्लेड भी हमारी नहीं टूटेगी। तो ये चीज़ होती है, इसीलिए जिग जैग दिया जाता है, हल्का सा ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके लेके जाया जाता है। तो यह हो गया हमारा लोहा काटने की आरी। इसके बाद होता है अगला Electrician चाकू। अब यह electrician का बहुत ही महत्वपूर्ण औजार होता है, जो हमारा electrician चाकू होता है। यह 50 mm में होता है या 2 इंच में होता है। यह हमारा जो electrician चाकू होता है, इसके जो तार होते हैं उनको इंसुलेशन, तारों के ऊपर जो हमारा इंसुलेशन होता है ना, उसको उतारने के लिए नॉर्मली इसका उपयोग किया जाता है, या साइड से उसको काटने के लिए इस जो है इसका उपयोग किया जाता है। या तारों के ऊपर जो पीवीसी के इंसुलेशन के बाद जो ऊपर जो इनामेल्ड किया जाता है ना तारों को, उनको उतारने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण औजार होता है। इसको कभी भी जेब में आप खुला ना रखें। अगर आप खुला रखते हैं तो यह जेब को काट करके आपके शरीर में भी धंस सकता है, इसलिए आप खुला इसको ना रखें, इसके ऊपर एक कवर लगा करके ही रखें, जो हमारा electrician चाकू होता है। और इसमें जो धार है, इसकी धार से कभी भी तार को ना काटें। तार को काटेंगे तो वो बेकार हो जाएगा उसका धार। हमेशा प्लायर के कटर से ही तार को काटें, इसका भी ध्यान रखें। और ब्लेड को हमेशा शार्प रखने, तेज तेज रखें इसके ब्लेड को, क्योंकि अगर आप पीवीसी काटना है, आपको पीवीसी कवर उतारना है तो आपको ब्लेड को तेज रखेंगे तभी वो पीवीसी हटा पाएंगे, क्योंकि अगर ब्लेड की शार्पनेस तेज नहीं होगी तो पीवीसी नहीं हट पाएगी, क्योंकि पीवीसी काफ़ी हार्ड होती है। अगर ठंडक का मौसम है तो पीवीसी और हार्ड हो जाएगी, तो वह कटने नहीं देगी। तो ये होता है हमारा। तो आज हमने इन दो टूल्सों के बारे में जाना, एक लोहा काटने की जो आरी होती है और electrician चाकू, दो टूल्स हमने जाना। तो अगली वीडियो में हम एक बहुत ही अच्छे मतलब महत्वपूर्ण टूल्स के बारे में जानेंगे, जो हमारी चाबियां होती हैं, स्पैनर, रिंग स्पैनर और डी स्पैनर के विषय में जानेंगे, जो कि काफ़ी जगह पे उनकी ज़रूरत होती है, नट बोल्ट वगैरह खोलने के लिए उनका उपयोग किया जाता है। तो अगली वीडियो भी काफ़ी महत्वपूर्ण है और मेरा बार बार जाते हुए भी वीडियो को समाप्त करते हुए भी मेरा आप लोगों से यही निवेदन है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखिए, जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिले। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को देख पाएँ। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में। नमस्कार दोस्तों।